अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. मैं हूं निशाद और आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूं homemade skin whitening coffee soap. और ये जो Soap है बनाने के लिए इजी है और इसे आप घर पे इजीली बना सकते हो और इसका इफ़ेक्ट भी बहुत अच्छा है। और इसमें जो इंग्रेडिएंट मैंने ऐड किए हैं इससे ये जो हमारा Soap है वो बहुत इफ़ेक्टिव बन के रेडी होने वाला है। और इसे कैसे बनाते हैं मैं वही आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो Soap बनाने के लिए फर्स्ट हमें जो इंग्रेडिएंट लगेंगे वो है पियर्स। तो मैंने soap base as a soap base मैंने यहाँ पे पियर्स यूज़ किया है, क्योंकि पियर्स जो है इसमें 97% ग्लिसरीन रहता है और ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा है, तो इसलिए मैंने पियर्स लिया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे आप Soap बेस भी यूज़ कर सकते हो जो आपको किसी भी क्राफ्ट के शॉप में मिल जाएगा, लेकिन मैं सजेस्ट यही करूँगी तो इजी वे आप पियर्स यूज़ कीजिए। Then मैं इसमें आलमंड ऑयल यूज़ करूँगी, then हनी और कॉफ़ी। ये जो ऑल इंग्रेडिएंट हम इसमें यूज़ कर रहे हैं वो हमारे लिए बहुत ही बेस्ट है। तो चलिए हम फर्स्ट जो स्टार्ट करते हैं, जो यहाँ पे मैंने फर्स्ट कॉफ़ी लिया है। तो कॉफ़ी मैंने यहाँ पे टू टेबलस्पून कॉफ़ी मैंने ऐड किया है। Then मैं इसमें ऐड करूँगी वो है आलमंड ऑयल, और आलमंड ऑयल मैंने यहाँ पे वन स्पून ऐड किया है। जैसे कि आलमंड ऑयल हमारे स्किन को हाइड्रेट करेगा, स्किन को ब्राइटर बनाएगा और सॉफ्ट और सफल बनाने में भी हमारी हेल्प करेगा। और जैसे कि कॉफ़ी के जो बेनिफिट्स है वो तो हम सबको पता है कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ आती है, ये हमारे स्किन को वाइटनिंग इफ़ेक्ट देगा। जो भी हमारे स्किन के स्किन पे डार्क स्पॉट, दाग धब्बे है वो दूर करने में हेल्प करेगा और जो हमारे स्किन को इवन टोन बनाने में हेल्प करेगा। Then मैंने इसमें ऐड किया है अगेन हनी। तो हनी हमारे स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल है। ये हमारे स्किन पे जो भी नेचुरल इफ़ेक्ट लाने में हमारी हेल्प करेगा और स्किन को बहुत ही हेल्दी और नेचुरल ग्लो देगा और ये हमारे स्किन पे मॉइस्चराइज लॉक करेगा। तो इन तीनों का मिक्सचर बनाने के बाद में मैं इसमें ऐड कर जो है मेन हमारा इंग्रेडिएंट वो है Soap. तो Soap को मैंने यहाँ पे स्लाइटली कट किया है, पतले स्लाइस में मैंने कट किया है। Then एक पॉट में मैं जो हमारे स्लाइस कट किए हैं वो मैंने इसमें ऐड किया है। आप ग्रेट ग्रेट भी कर सकते हो, तो जैसा या आप, आप ऐसे स्लाइटली पतले स्लाइस भी कट कर सकते हो। तो मैंने इसमें ऐड किया है। तो अब हम इसमें जो हमने जो पैक बनाया था वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और ये ऐड करने के बाद में हम इसे डबल बॉइलिंग मेथड से हमारे जो Soap है उसे मेल्ट करेंगे। तो आप इसे माइक्रोवेव में भी इसे मेल्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने डबल बॉइलिंग मेथड अपनाई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इसमें हॉट बॉइलिंग वाटर में डाल दिया है। तो अब धीरे धीरे ये मेल्ट हो जाएगा। तब तक यहाँ पे मैंने टू बाउल्स लिए हैं जहाँ पे हम हमारे Soap जमाएंगे। तो इसको फर्स्ट मैं वैसलीन से वैसलीन लगा लेती हूँ ताकि ये आसानी से निकल जाए। तो आप देख सकते हो इसे हमें वैसलीन लगाना है ताकि ये हमारा जो Soap है जम जाने के बाद में इजीली निकल जाए। तो ऐसे ही मैं ये दोनों जो बाउल है उन्हें वैसलीन लगा देती हूँ। तो आप यहाँ पे प्लास्टिक का कोई भी कंटेनर यूज़ एंड थ्रो वाला कंटेनर आप यूज़ कर सकते हो, या फिर आपके पास Soap जमाने के लिए Soap सिलिकॉन जो ये रहता है वो आपके पास अगर अवेलेबल है तो आप उसमें भी जमा सकते हो। तो वो होने के बाद में अभी हम देखते हैं, देखिए अभी हमारा जो Soap है तो वो मेल्ट हो रहा है और उसके साथ में जो मैंने मिक्सचर बनाया था कॉफ़ी का वो भी इसमें मैं अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि उसके जो बेनिफिट्स है और जो गुडनेस है जो कॉफ़ी का और जो हनी और आलमंड हमने जो ऐड किया है वो इस Soap में ऐड हो जाए। और ये बहुत सेफ़ है पियर्स अगर आप यहाँ पे as a soap base use करते हो तो। तो देखिए अभी यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरी तरह मेल्ट हो गया है और मेल्ट होने लगा है। देखिए अभी इसमें कोई भी गुठली या फिर कुछ भी नहीं है और पूरी तरह मेल्ट हुआ है। तो अभी मैं गैस ऑफ करके जो हमारे कंटेनर है, बाउल है, उसमें मैं ऐड कर देती हूँ। तो ये ऐड करने के बाद में हम इसे फ्रीज़र में रख सकते हैं। एक घंटे के अंदर ये हमारा Soap जम जाता है। और ये जब आप, जब हमारा ये Soap है वो में मेल्ट होने के बाद में आप जल्दी ही इसे बाउल में डालिए या फिर ये जमना स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए अभी ये जमना स्टार्ट हो रहा है तो अभी मैं इसे फ्रीज़र में रख देती हूँ। तो आफ्टर वन आवर्स के बाद में मैंने यहाँ फ्रीज़र में से इसे निकाला है। तो आप देख सकते हो हमारा जो Soap है वो बन के रेडी हुआ है। तो अभी मैं इसे रिमूव करती हूँ। तो जैसे कि ये Soap है ये बहुत बनाने के लिए इजी है। तो देखिए निकल भी वैसलीन जो हमने लगाया था तो इससे ये इजीली निकल गया है। और देखिए कितना क्यूट और कितना प्यारा सा, जैसे कि हम बाज़ार में लेते हैं वैसे ही हमारा ये Soap बन के रेडी हुआ है और हम इसे यूज़ भी कर रहे हैं। इसका इफ़ेक्ट भी बहुत अच्छा है। आप इससे फेस वॉश भी कर सकते हो, आपका फेस इससे आप क्लीन हो जाएगा, आपके फेस पे वाइटनिंग इफ़ेक्ट आएगा, आपके स्किन को, फेस को मॉइस्चराइज बनाएगा और हाइड्रेट भी बहुत अच्छे से रखेगा।
क्योंकि हमने जो इसमें इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं वो सभी नेचुरल इंग्रेडिएंट है और जो एज अ Soap बेस हमने यूज़ किया है वो भी बहुत ही अच्छा Soap और जेंटल Soap है, जैसे आप सबको भी पता होगा। तो ये जो मैंने बनाया हुआ Soap आपको कैसे लगा है वो मुझे कमेंट बॉक्स में नोट कीजिए। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ घर पे भी ज़रूर ट्राई कीजिए। आप अपना घर पे ही नेचुरल Homemade Soap बना सकते हो। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी इससे शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे अगर न्यू हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं हम हमारे नए वीडियो में। टिल then bye, अल्लाह हाफिज़।